हेलो फ्रेंड्स, तो स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में हम अपने रेस्ट ऑफ टॉपिक्स की तरफ मूव करते हैं। तो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट, यानी कि जो हमारे पतझड़ी वन होते हैं, ठीक है। डेसिडियस फॉरेस्ट यानी पतझड़ वाले वन जो होते हैं, जंगल होते हैं, उनके बारे में हम देखेंगे। जैसा कि हम लोगों ने प्रीवियस वीडियो में अपने एवरग्रीन फॉरेस्ट के बारे में देखा था, अब हम इस वीडियो में अपने डेसिडियस फॉरेस्ट के बारे में देखेंगे कि tropical deciduous are the monsoon forest. ये जंगल जो होता है हमारे मॉनसून फॉरेस्ट की तरह होता है। Found in the large part of India, ये हमारे इंडिया के लार्ज पार्ट में, बड़े पार्ट में पाया जाता है। Northern Australia and in Central America, हमारे नॉर्दर्न ऑस्ट्रेलिया और सेंट्रल अमेरिका के बड़े पार्ट्स में इंडिया में पाया जाता है। These region experience seasonal changes, ये जो रीजन होता है, जो क्षेत्र होता है, ये एक्सपीरियंस करता है, ठीक है, यानी कि पूरा अनुभव लेता है ये इस सीजनल जो हमारा सीजन मौसम जो है वो चेंज होता है जैसे जैसे, उसका ये पूरा अनुभव लेता है। Tree shed their leaves, tree क्या करती है, अपने जितने भी लीव्स होते हैं, पत्तियां होती हैं, इन द ड्राई सीजन यानी कि रूखे सीजन में ये क्या करती हैं, टू कंजर्व वाटर, अपने इस ड्राई सीजन के लिए ये पानी को सोक करके रखती हैं, बचा के रखती हैं, कंजर्व करके रखती हैं, जो हमारी ट्री की शेड होती है, ठीक है। The hardwood trees found in their forest are sal, teak, neem and sheesham. तो ये जो हमारी हार्डवुड ट्रीज होती है, यानी कि दृढ़ दृढ़ लकड़ियों की जो पेड़ होते हैं, वो इस इन फॉरेस्ट में, इन जंगलों में पाए जाते हैं, जैसे साल के, टीक के यानी टिम्बर का ट्री, नीम का, शीशम का, तो ये सारी चीज़ें इसमें पाई जाती हैं। Hardwood trees are extremely useful. जो हमारी दृढ़ लकड़ियाँ होती हैं, यानी बहुत मजबूत लकड़ियाँ जो होती हैं, वो काफ़ी हद तक जो है वो काफ़ी हमारे लिए यूज़फुल होती है, अच्छी होती हैं, ताकि हम उसे यूज़ कर सकें। जैसे फॉर मेकिंग फर्नीचर, फर्नीचर बनाना हो, ट्रांसपोर्ट करना हो, उसके लिए लकड़ियों की ज़रूरत पड़ती है, डब्बा वगैरह बनाने के लिए, कंस्ट्रक्शन मटेरियल बनाने के लिए, कंस्ट्रक्शन में काम आने वाले चीज़ों को बनाने के लिए। और tiger, lion, elephant, langur, monkey are the common animal of these region. इन क्षेत्रों में हमें टाइगर है, लायन है यानी चीता, शेर और हाथी, लंगूर, बंदर, ये सारे कॉमन एनिमल है जो आपको इन क्षेत्रों में देखने को मिलेगा। तो आप देखो तो ये है हमारा ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट। तो पतझड़ वाले लुक देखिए आपकी किस तरीके से रूखा रूखा होता है, ठीक है।
फिर नेक्स्ट है हमारा टेम्परेट एवरग्रीन फॉरेस्ट, यानी समशीतोष्ण सदाबहार वन। एवरग्रीन फॉरेस्ट यानी सदाबहार वन, और ये टेम्परेट है यानी समशीतोष्ण है। The temperature, uh, the temperate evergreen forest are located in the mid latitudinal coastal region, यानी कि ये जो हमारा सदाबहार वन है, टेम्परेट, uh, एवरग्रीन फॉरेस्ट जो है हमारा, ये हमारे मिड लैटिट्यूडनल के जो हमारे तटीय क्षेत्र होते हैं, कोस्टल रीजन होते हैं, उनके एकदम मिड में, बीच में इस तरह का जंगल हमें देखने को मिलता है। They are commonly found along the eastern margin of the continent. ये हमें जो है वो ईस्ट के कॉन्टिनेंट के मार्जिन पे देखने को मिलता है। जैसे साउथ ईस्ट यूएसए, आपके साउथ ईस्ट यूएसए में देखने को मिलेगा, साउथ चाइना में and in the south east Brazil में। They comprise both hard and soft wood. ये खुद में, अ, कड़ी वाली लकड़ियाँ और सॉफ्ट वाली लकड़ियाँ, नरम वाली लकड़ियाँ, दोनों ट्री टाइप के ट्रीज को, पेड़ों को वो खुद में शामिल करता है। जैसे ओक हो गया, पाइन हो गया, ई और ये आपका इलेक्ट्रिपस, इस तरह के जो पेड़ है वहाँ पे देखने को मिलते हैं, यानी कि ओक के, पाइन के और नीलगिरी के। इलेक्ट्रिपस का मतलब होता है आपका नीलगिरी का पेड़, ठीक है। तो इस तरह के जो है वो आपको पेड़ जो है वो इस आपके सदाबहार वन, समशीतोष्ण सदाबहार वन में आपको देखने को मिलेगा। तो जैसा कि आप देखो तटीय के क्षेत्र, इधर जो है वो आपका तट होता है और इसी के आसपास जो है आपको इस तरह का जंगल देखने को मिलता है, ठीक है, कोस्टल रीजन के करीब होता है। तो ये हमारा कहलाता है टेम्परेट एवरग्रीन फॉरेस्ट। फिर नेक्स्ट की बात करें तो हमारा कहता है टेम्परेट डेसिडियस फॉरेस्ट, यानी समशीतोष्ण पतझड़ी वन जिसको हम कहते हैं। As we go toward higher latitude, अगर हम अपने लैटिट्यूड के और ऊपर जाते हैं, हायर जाते हैं, तो there are more temperate deciduous forest, वहाँ पे ज़्यादा टेम्परेट डेसिडियस फॉरेस्ट आपको देखने को मिलेगा। These are found in the north east part of USA. इस तरह के जो जंगल हैं आपको अपने नॉर्थ ईस्ट पार्ट में, यूएसए के नॉर्थ ईस्ट पार्ट में आपको देखने को मिलेगा, चाइना के, न्यूजीलैंड के और चाइल के में भी देखने को आपको मिलेगा। And also found in the coastal region of western Europe. Western Europe के आपके तटीय क्षेत्रों पे भी देखने को आपको इस तरह का पेड़ मिलता है।
They shed their leaves in the dry season. ये क्या करते हैं, सूखे, जो सूखे मौसम में क्या करते हैं, वो अपने पत्तों को गिरा देते हैं। The common trees are oak, ash, birch, ash, beech etcetera. यहाँ पे जो है आपको सामान्य ट्रेन, पेड़ देखने को मिलेगा, जैसे ओक का पेड़, ऐश का पेड़ और बीच का पेड़, ठीक है। Deer, fox, wolves are the animal commonly found. यहाँ पे आपको जो है हिरन, लोमड़ी, भेड़िए, ये सब जानवर जो है वो आसानी से कॉमन आपको देखने को मिलते हैं। Birds like pheasant, monal and also found here. यहाँ पे आपको फीनेंट्स, फीशेंट्स यानी कि तीतर, जिसको आप देखो 6.9 में आप देखो इस चिड़िया को हम क्या कहते हैं, तीतर कहते हैं, ठीक है। तो ये चिड़िया आपको देखने को आसानी से मिल जाती है। और मोनाल, ठीक है, ये दोनों चिड़िया भी आपको देखने को वहाँ पे आसानी से मिल जाती है। और ये होता है आपका टेम्परेट डेसिडियस फॉरेस्ट, यानी समशीतोष्ण पतझड़ी वन आपको देखने को मिलता है। फिर बात करते हैं मेडिटेरेनियन वेजिटेशन, यानी आभ्यंतरिक वनस्पतियां देखते हैं। तो you have learn that most of the east and north east margin of the continent. तो जैसा कि आप लोगों ने याद किया है कि कई, अ, पढ़ा है आप लोगों ने ईस्ट और नॉर्थ ईस्ट के मार्जिन जो हमारे कॉन्टिनेंट्स के होते हैं इसके बारे में आपने पढ़ा हुआ है। Are covered by temperate evergreen and deciduous tree. ये जो है पूरा कवर है, पूरे घेरे हुए हैं हमारे, अ, एवरग्रीन और डेसिडियस ट्रीज से, यानी कि हमारे पतझड़ी वन और हमारे सदाबहार वन से पूरे घिरे हुए हैं। The west and south west margin, जो हमारा वेस्ट और साउथ वेस्ट का मार्जिन है कॉन्टिनेंट का, ये दोनों जो होता है वो डिफरेंट होता है। नॉर्थ ईस्ट मार्जिन जो है और जो हमारा वेस्ट और साउथ ईस्ट है उससे ये थोड़ा डिफरेंट होता है। They have a Mediterranean vegetation. तो हमारे west south east margin continent के जो है उनके पास जो होता है आपको ज़्यादातर मेडिटेरियन वेजिटेशन देखने को मिलेगा, यानी कि आभ्यंतरिक वनस्पतियाँ देखने को मिलेगी। It is mostly found in the areas around the Mediterranean Sea in Europe. ये आपको ज़्यादातर जो है वो यूरोप के मेडिटेरियन सी के करीब वाले एरिया में आपको देखने को मिलेगा। Africa and Asia hence the name, ठीक है। These kind of vegetation is also found outside the actual Mediterranean region. इस तरह की जो वनस्पतियां हैं, पेड़ पौधे हैं, वो आपको ज़्यादातर मेडिटेरियन वाले क्षेत्रों के इर्द गिर्द या बाहर आपको एक्चुअल में वास्तव में देखने को मिलता है। In California, in USA, USA के कैलिफोर्निया वाले एरिया में, या साउथ वेस्ट अफ्रीका में, या साउथ वेस्टर्न, इन सब जगहों पे आपको आपका ये मेडिटेरियन, मेडिटेरेनियन वेजिटेशन देखने को मिलता है। तो Mediterranean trees adopt themselves to dry summer. Mediterranean trees पेड़ पौधे जो होते हैं वो क्या करते हैं, अडॉप्ट करते हैं खुद को रूखे समर में, यानी गर्मियों में खुद को अडॉप्ट करते हैं। With the help of their thick barks, उनके खुद के जो मोटे, अ, छाल होते हैं, बार्क्स होते हैं, उनकी हेल्प से, एंड वैक्स, और जो उनका जो मोम होता है जो उनके ऊपर लपेटा हुआ होता है, कोटेड होता है लीव्स पे, उससे वो क्या करते हैं, खुद को प्रोटेक्ट करते हैं। Which help them reduce transpiration, उससे क्या होता है कि वो अपने नमियों को, अपनी जो उनका नम, नमी होती है उसको ट्रांसपिरेट होने में, भाप का निकास होने में वो उस चीज़ को कम कर देते हैं, इसको कम करने में हेल्प करते हैं। जो उसका छाल होता है, मोटा छाल, और जो उसका मोम होता है, उससे वो मदद लेते हैं। Mediterranean region are known as a orchard of the world, ठीक है, जो हमारा मेडिटेरियन क्षेत्र होता है वो किस तरीके से नाम से जाना जाता है, orchards of the world. Orchard of the world यानी कि विश्व का जो बाग होता है उसके नाम से जाना जाता है। फॉर द फ्रूट कल्टीवेशन, क्योंकि वहाँ पे जो भी फ्रूट, फ्रूट वगैरह फल वाले जो खेती की जाती है उसके अकॉर्डिंग जो है वो विश्व का बाग माना जाता है। जैसा कि आप इस क्षेत्र में देख रहे हो तो यहाँ पे एक वाइन यार्ड है मेडिटेरियन क्षेत्र में, ठीक है, इसका पूरा बाग बनाया गया है। पिक्चर में आप अगर देखो तो 6.12 में तो, तो जो हमारा इस तरह का वेजिटेशन होता है कि हमको एक्चुअल मेडिटेरियन रीजन के आउटसाइड मतलब बाहर ही देखने को मिलता है, यानी यूएसए के कैलिफोर्निया में, साउथ वेस्ट अफ्रीका में, साउथ वेस्टर्न में, साउथ अमेरिका में और साउथ वेस्ट ऑस्ट्रेलिया में भी, ठीक है। These region are mark for hot dry summer, ये सारे जो रीजन या सारे जो क्षेत्र होते हैं इनको, अ, गर्म और सूखा जो गर्म मौसम होता है उसके लिए मार्क किया जाता है। एंड मिल्ड रेनी विंटर यानी हल्की बरसात सर्दी के लिए ये रीजन जो है वो जाना जाता है। Citrus food such as orange, जो खट्टा फूड होता है जिसमें सिट्रस पाया जाता है, वो सारे फ्रूट्स जो होते हैं वो यहाँ पे खेती किए जाते हैं, जैसे संतरा हो गया, फिक्स हो गया, ऑलिव्स हो गया, ग्रेप्स हो गया, ये सारे जो है वो सामान्य जो है, अ, फ्रूट्स जो है जो खट्टे होते हैं उनको यहाँ पे खेती की जाती है उनकी। Because people have remove the natural vegetation in order to cultivate what they want to, क्योंकि लोगों ने क्या किया है कि प्राकृतिक वनस्पतियों को हटा दिया है पूरी तरीके से, ताकि वो वो चीज़ों की खेती कर सके जो वो चाहते हैं। And there is not much wildlife here, यहाँ पे बहुत ज़्यादा जो है वो वन जीवन नहीं प्रेजेंट है, ठीक है। लोगों ने अपने अकॉर्डिंग क्या कर दिया है कि उसको चेंज कर दिया है।
फिर नेक्स्ट है हमारा कॉन्फेरस फॉरेस्ट, यानी शकुंधारी वन जिसको हम कहते हैं। In the higher latitude 50 degree and 70 degree of the northern hemisphere the spectacular, हमारी जो सबसे हायर लैटिट्यूड है, ठीक है, हमारे हायर लैटिट्यूड पे 50 डिग्री और 70 डिग्री पे जो हमारी नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है, ठीक है, वो क्या है, स्पेकुलेटर है, हमारी दर्शनीय है, देखने लायक है। कॉन्फेरस फॉरेस्ट आर फाउंड, वहाँ पे हमारा ये शकुंधारी वन जो है वो हमें देखने को मिलता है। There are also called as a taiga, इसको हम टाइगा के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, इस जगह को, इस वन को जो है हम टाइगा के नाम से भी जानते हैं। These forest are also seen in the higher altitude, ये जो हमारा जंगल होता है हम इसको हायर एल्टीट्यूड से की तरह से भी देखते हैं। These are the trees which Salima found in the Himalayas in abundance. इस ये सारे जो ट्रीज होते हैं, पेड़ होते हैं, जिसको कि सलीमा ने खोजा था, देखा था हिमालय में, यहाँ पे इस हिमालय में उसने इस तरह के पेड़ों का पूरा भरमार देखा था, अबेंडेंस देखा था, यानी भरपूर देखा था, बहुत ज़्यादा मात्रा में देखा था। दे आर टॉल, ये काफ़ी लंबे थे। सॉफ्ट वुड एवरग्रीन ट्रीज, ये काफ़ी नरम वाले लकड़ियों वाले जो सदाबहार जो पेड़ थे, एकदम हरे भरे पेड़ देखे थे उसने। The woods of these trees are very useful for making pulp. इस तरह के जो लकड़ियाँ होती हैं पेड़ों की, वो काफ़ी यूज़फुल होती हैं, बहुत ज़्यादा काम में आती हैं हमारे, ताकि हम पल्प बना सके। Which is use for manufacturing a paper, जिनका, जिन पल्प्स का यूज़ किया जाता है कागज़ बनाने के लिए, न्यूज़ प्रिंट्स बनाने के लिए, मैच बॉक्स बनाने के लिए, यानी माचिस के डिब्बे बनाने के लिए, या पैकिंग बॉक्स, जिस चीज़ में हम डब्बे बॉक्सेस में सामान पैक करते हैं, वो सब बनाने में काफ़ी हेल्प होता है। Are also made from soft wood, ये सारे जो हैं वो नरम लकड़ियों से मिलकर के बना होता है, जैसे chir, pine, cedar are the important variety of trees. ये चीर, पाइन, सिडार जो होता है ये हमारा क्या होता है, सबसे महत्वपूर्ण वैरायटी होता है, प्रकार होता है पेड़ों का जंगलों में। इस तरह के silver fox, mink, polar bear are the common animal found here. यहाँ पे आपको जो सुनहरे लोमड़ी होती है, फॉक्स होती है, मिंक होते हैं, जो पोलर बियर होते हैं यानी ठंडी वाले जो भालू होते हैं, ये सारे आपको इन जगहों पर जानवर जो है इस तरह के आपको देखने को मिलेगा। तो देखो ये क्या लिखा है कि टाइगा मीन प्योर और untouched in the Russian language. Taiga का मतलब होता है कि सच्चा, प्योर और अनटच्ड रशियन लैंग्वेज में इसका मतलब ये माना जाता है। तो आप ये देखो यहाँ पे आपको कन्फेरस फॉरेस्ट देखने को मिलेगा, यानी सकुंदरी वन देखने को मिलेगा।
ठीक है, गर्मी के रीजन में। और स्नो कवर्ड कॉन्फेरेंस फॉरेस्ट, जब ठंडी का टाइम आता है तो किस तरीके से स्नो जो है वो पूरी तरीके से छेक देता है इस पेड़ों को, ये आपको बी में देखने को मिलेगा। फिर बात करते हैं ग्रास लैंड की, यानी कि फॉरेस्ट की बात हो गई, अलग-अलग जो फॉरेस्ट देखे जाते हैं। अब दूसरे की बात कर लेते हैं तो ये है हमारा ग्रास लैंड, यानी ट्रॉपिकल ग्रासलैंड। पहला हमारा आता है घास स्थल, जो हमारा ट्रॉपिकल घास स्थल होता है उसके बारे में बात करते हैं। These occur on either side of the equator, ये हमारी इक्वेटर के दूसरे साइड पे होता है। And extend till the tropics, ये वहाँ से स्टार्ट होता है और ट्रॉपिक्स के पास तक होता है। These vegetation grow in the area of moderate to low amount of rainfall, ये इस तरह के जो भी पेड़ पौधे ग्रो करते हैं उन एरिया में जहाँ पे सामान्य से कम तक का जो है वो बारिश होता है, मतलब कि बीच से मध्यम से लेकर के एकदम कम तक का जो बारिश होता है उन एरिया में इस तरह के पेड़ जो है वो घास जो है वो ग्रो करते हैं। The grass can grow very tall, यहाँ के घास जो होते हैं वो काफ़ी लंबे होते हैं, about three to four metre in height. ये घास जो होते हैं वो लगभग तीन से चार मीटर की हाइट में होते हैं। सवाना ग्रासलैंड ऑफ अफ्रीका, आप अफ्रीका में सवाना ग्रासलैंड के नाम से जानोगे, ये भी एक टाइप है। Elephant, zebra, giraffe, deer, leopard are the common in tropical grassland. आपको हाथी, जेब्रा, जिराफ, डियर, लेपर्ड ये सब जो है आपको इस ट्रॉपिकल ग्रासलैंड में आसानी से देखने को मिलेगा। अगर आप फिगर 6.14 में देखो तो इस तरीके से आपका घास होता है ये पूरा हर जगह पे, और आपको फिर ऐसे जगह जगह पे थोड़ा दूर दूर पे ऐसे पेड़ देखने को मिलता है। तो यहाँ पे आपको इस तरह के जानवर भी कॉमन देखने को मिलते हैं, जैसे एलिफेंट हो गया, जिराफ हो गया, डियर हो गया, लेपर्ड हो गया, ठीक है। तो ये हमारा हो गया ग्रासलैंड, ठीक है। फिर बात करते हैं कि टेम्परेट ग्रासलैंड क्या होता है, यानी कि मध्यम घास स्थल। These are found in the mid latitudinal zone. ये जो घास होती है ये हमको लैटिट्यूडनल के मिड जोन में, क्षेत्र में देखने को मिलती है। और interior part of the continent, यानी कि कॉन्टिनेंट के अंदर वाले पार्ट में, अंदरी भाग में ऐसा आपको टेम्परेट ग्रासलैंड देखने को मिलता है। Usually grass here is short, यहाँ पे क्या होता है ज़्यादातर जो घासें होती हैं वो काफ़ी छोटी होती हैं एंड न्यूट्रिशियस, न्यूट्रिशन से भरी हुई होती हैं। वाइल्ड बुफेलो यानी जंगली जो बुफेलोज होती हैं, सांड होती हैं, ठीक है, बिसॉन्स यानी बाइसन, और उसके बाद आपका एंटीलॉप्स यानी जितने भी मृग होती हैं, हिरन होती हैं, ये सब कॉमन है इन टेम्परेट रीजन में। आपको उस तरह के जानवर वाइल्ड बुफेलोस, बिसॉन, एंटीलॉप्स ये सब आपको देखने को मिलते हैं। फिर बात करते हैं तीसरा थॉर्नी बसेस यानी कटीली झाड़ों के बारे में। तो these are found in the dry desert. ये आपको सूखे डेजर्ट में, रेगिस्तानों में देखने को मिलता है ये लाइक रीजन, इस रेगिस्तान वाले क्षेत्रों में। Tropical desert are located on the western margin of the continent. ये जो हमारा ट्रॉपिकल डेजर्ट होता है, रेगिस्तान होता है, ये हमारे पश्चिमी एरिया में, कॉन्टिनेंट के पश्चिमी मार्जिन में देखने को मिलता है। The vegetation cover is scarce here. यहाँ पे जो भी वनस्पतियाँ होती हैं, ठीक है, उनका आवरण जो है यहाँ पे काफ़ी यहाँ पे दुर्लभ दुर्लभ होता है, ठीक है, बहुत रेयर होता है। Because of the scanty rare and scorching heat, क्योंकि यहाँ पे बहुत कम बारिश होती है और हीट जो है वो काफ़ी ज़्यादा काटने वाली, स्क्रॉचिंग वाली होती है, इसलिए आपको यहाँ पे जो वनस्पतियाँ होती हैं, पेड़ पौधे जो होते हैं वो काफ़ी दुर्लभ होते हैं, बहुत कम आपको देखने को मिलता है, बहुत दूर दूर पे कहीं पे आपको देखने को मिलता है। Identify the desert region in the world map. आप वर्ल्ड मैप ले लो एक, उसमें जितने भी रेगिस्तान वाले क्षेत्र हैं उनको मार्क कर लो। Can you name the great desert of India? क्या आप नाम बता सकते हो कि आपके इंडिया का सबसे ग्रेटेस्ट डेजर्ट क्या है? ठीक है। Name some of the common animal of the desert which you have learn earlier. आपने जो भी पहले पढ़ा है उसमें सबसे ज़्यादा कॉमन जानवर क्या था जो आपका डेजर्ट में पाया जाता है, अगर आप उसको देखोगे तो आपको मिलेगा। If you reach the polar region, अगर आप पोलर रीजन में चले जाते हो, you will find the places extremely cold. आप उन क्षेत्रों में जब जाते हो तो वहाँ पे आपको काफ़ी ठंडा जो है वो वो जगह आपको देखने मतलब महसूस होगा। The growth of natural vegetation is very limited here. वहाँ पे जो प्राकृतिक वनस्पतियाँ होती हैं वो भी ग्रोथ जो है उनकी वहाँ पे बहुत ज़्यादा कम होती है, लिमिटेड ही होती है। Only moss, lichens and very small shrubs are found here. वहाँ पे आपको काई या फिर लाइकेन जो है बहुत ज़्यादा, बहुत मतलब ज़्यादातर आपको काई ये सब देखने को मिलेगा और छोटे छोटे जो घास होंगे, श्रब्स होंगे, ये सब आपको वहाँ पे देखने को मिलते हैं। It's grow during the very short summer, जो वहाँ पे बहुत छोटा से टाइम पीरियड के लिए जब गर्मी पड़ती है तभी ये ग्रो करता है। This is called tundra type of vegetation. इसको हम टुंड्रा टाइप ऑफ पेड़ वेजिटेशन यानी वनस्पतियाँ कहते हैं। These vegetation found in the polar area of Europe. ये इस तरह के जो वनस्पतियाँ होती हैं, पेड़ पौधे होते हैं, ये हमको यूरोप के पोलर एरिया में यानी ठंडी एरिया में मिलता है, देखने को मिलता है। एशिया एंड नॉर्थ अमेरिका, हमारे नॉर्थ और एशिया अमेरिका में भी हमें ये जो टुंड्रा वेजिटेशन है, जो टुंड्रा के नाम से जाना जाता है, वो देखने को मिलता है। The animal have a thick fur and thick skin to protect themselves. यहाँ के जितने भी जानवर होते हैं उनके काफ़ी मोटी फर होती है, जो उनकी जो बाल होती है वो काफ़ी मोटी होती है उनकी लेयर, और काफ़ी मोटा उनका स्किन होता है ताकि वो अपने आप को उस ठंडी के जो भी वातावरण वाला कंडीशन होता है, कोल्ड टाइप क्लाइमेटिक कंडीशन होता है, उससे वो खुद को प्रोटेक्ट कर सके, ठीक है। जैसे सील, सील एक आपका पानी में रहने वाला जानवर होता है, वो आपको देखने को मिलेगा। वॉलरस आप देख लो, मस्क ओशन देख लो, आर्कटिक आउल देख लो, यानी कस्तूरी बैल, मस्क ऑक्सन माने कस्तूरी बैल, आर्कटिक उल्लू है, पोलर बियर है, स्नो में रहने वाली जितनी भी लोमड़ी होती है, ये सब जानवर जो है आपको इस तरह के ठंडी पोलर रीजन में जो टुंड्रा टाइप ऑफ वेजिटेशन होता है वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। Salima father showed her some photograph of thick forest. Salima के पिताजी ने क्या किया कि कुछ घने जंगलों के कुछ पिक्चर्स जो हैं उसने उन्होंने सलीमा को दिखाया। In some of the photograph, कुछ फोटोग्राफ्स में फोटोज़ में Salima observe that people were cutting a tree. उन्होंने उसने ये देखा, ये चीज़ एहसास किया कि बहुत सारे जो लोग हैं वो पेड़ को काट रहे हैं एंड क्लियरिंग द फॉरेस्ट, जंगल को पूरी तरीके से साफ कर रहे हैं, ठीक है। Her father explain that the local people wanted their land. उनके पिता ने ये बताया कि जो लोकल लोग हैं, ठीक है, वहाँ के रहने वाले आम आदमी जो हैं वो ज़मीन चाहते हैं ताकि वो खेती कर सके, एग्रीकल्चर कर सके और या तो फिर खुद रह सके। So they clear up the forest. तो उसलिए उन्होंने क्या किया है कि पूरे जंगलों को काट डाला है। Salima started wondering if all forest are clear. उसने सोचना शुरू कर दिया कि अगर सारे जंगल क्लियर हो जाते हैं, हटा दिए जाते हैं, then there will the wild life go. तो यहाँ पे क्या होगा कि वन जीवन जो है वो पूरी तरीके से गायब हो जाएगा। Will the forest take its original shape again? क्या फॉरेस्ट जो है, जंगल जो है वो दोबारा से अपना शेप ले लेगा? If people go on cutting the tree like this, अगर लोग इसी तरीके से पेड़ों को काटते रहे तो will there be enough oxygen, water vapour, timber, fruits, nuts available in future? तो क्या इतना ज़्यादा लोग अगर पेड़ पौधे काट दिए तो क्या इसी तरीके से ऑक्सीजन, भाप, टिम्बर, फ्रूट, नट, ये सारी चीज़ें फ्यूचर में अवेलेबल होंगी या नहीं होंगी? Do you agree with Salima? Hold a discussion with your friend about the depletion of our diversified flora and fauna. Suggest some measure to conserve them. तो आप भी क्या सलीमा के साथ एग्री करते हो कि ऐसा हो सकता है? तो आप अपने फ्रेंड्स के साथ इस बारे में डिस्कस करिए और किस तरीके से इन चीज़ों का, पेड़ पौधों का कम हुआ जा रहा है, डिप्लेशन हुआ जा रहा है, और कुछ ऐसी युक्ति बताइए, तरीके बताइए जिससे आप इस चीज़ को बचा सकते हैं, कंजर्व कर सकते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखो तो grassland are known by different names in different region. घास का यानी कि जितने भी हमारे घास स्थल हैं वो सब अलग-अलग नामों से अलग-अलग क्षेत्रों में जाने जाते हैं। पहला होता है ट्रॉपिकल ग्रासलैंड, ठीक है, ट्रॉपिकल ग्रासलैंड ईस्ट अफ्रीका में सवाना के नाम से, ब्राज़ील में कैंपोस के नाम से और वेनेजुएला में लिनानोस के नाम से। टेम्परेट ग्रासलैंड जो हमारा मध्यम घास स्थल है वो अर्जेंटीना में पैम्पास के नाम से, नॉर्थ अमेरिका में प्रेराई के नाम से, साउथ अफ्रीका में वेल्ड के नाम से, और आपका सी एशिया में स्टेपी के नाम से, ऑस्ट्रेलिया में डाउन के नाम से। तो ये आपको याद करना होगा कि अलग-अलग ग्रासलैंड में जो जगहों पर किस नाम से जाने जाते हैं, ठीक है। तो बेसिकली इस तरीके से आपको ये चैप्टर जो है ये बताना चाहता है कि किस तरीके से जो लोग हैं वो इन सारे फॉरेस्ट को, इन सारे जंगलों को धीरे-धीरे गायब कर रहे हैं। तो we should have to focus on this और हमें कोशिश करना चाहिए कि हम अपने आसपास के लोगों को और ज़्यादा इसके बारे में बताएँ, ठीक है, जागरूक करें ताकि लोग इस चीज़ के लिए स्टैंड लें, पेड़ पौधे लगाएँ, ताकि हम फ्यूचर में जो है वो इन चीज़ों की हमें कमी ना हो, ऑक्सीजन की कमी ना हो, ठीक है, क्योंकि ये सब क्या है हमारी लाइफ को, बेसिक लाइफ को सपोर्ट करता है, ठीक है। तो अगर ये चीज़ें नहीं रहेंगी तो हमारे लाइफ में आगे जा कर के फ्यूचर में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स आएंगी, चीज़ें बहुत महंगी होती जाएंगी। तो ये हमारे लिए ज़रूरी है कि हम अपने वाइल्ड लाइफ को भी प्रोटेक्ट करें, ठीक है। तो ये चैप्टर यहीं फिनिश होता है। अगर आपको इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी इशू होती है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। And thank you so much.